गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल Geography Junction पे मैं shyam deora आपका स्वागत करता हूं। आज अपन बात करेंगे माध्यिका की खंडित श्रेणी और अखंडित श्रेणी, जिसको आप अविच्छिन्न श्रेणी भी कहते हो। खंडित श्रेणी में किस प्रकार माध्यिका में अपन प्रश्न को सरल करते हैं और अखंडित श्रेणी में किस प्रकार सरल करते हैं। जैसे देखो, मेरे पास जो प्रश्न दिया हुआ है खंडित श्रेणी में, एक प्रश्न दिया हुआ जिसमें मूल्य लिखा हुआ है और यहाँ पे आवृत्तियाँ दी हुई है। जैसे मूल्य 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, ये यहाँ तक लिखा हुआ 55 तक। आवृत्तियाँ दी हुई 8, 7, 9, 14, 18, 10, 12, 15, इस प्रकार से। तो सबसे पहले अपन इसमें खंडित और श्रेणी में अपन क्या करेंगे, संचय बारंबारता निकालेंगे। यहाँ पर यहाँ से अपन, ये तो आपको प्रश्न में दो लाइन दी हुई, मूल्य और आवृत्ति दी हुई है। अब आपको यहाँ पे सी एफ निकालनी होगी। जैसे अपन इसकी सी एफ निकालते हैं यहाँ पर, तो सी एफ निकालते हैं तो इसमें देखो 8, इसमें अपन को पहला पद क्या है 8, फिर अपन को ऐसे दूसरे पद को क्या करता है काउंट करते जाना, जोड़ते जाना। तो 8 और 7 कितने होते हैं, 8 और 7 होते हैं आपके 15। फिर इसको 15 में 9 जोड़ने तो होते हैं 24, 24 में आपको फिर इस प्रकार से जोड़ते जाना। 8 और 8 16 होते हैं, 16 का एक कम हो गए 15 और 9 जोड़ा तो 24 हो गए, 24 और 4 14 जोड़ा इसमें तो 34 और आपके हो गए 38। और ऐसे आपको काउंट करते जाना इस प्रकार से सभी संख्या को, जो भी संख्या आएगी लास्ट में जितना भी, वो आपकी संचय बारंबार होगी। तो 38 में आपको 18 जो 38 में 18 जोड़ा तो 48, 48 और 8 हो गए आपके 56, और 56 में 10 जोड़ा तो हो गए 66, 66 में अपन ने 12 जोड़ा तो हो गए 78, 78 में अपने 15 जोड़ा तो 10, इक्यासी, इक्यासी और 15 आपके हो गए 5 हो गए तिरानवे, और तिरानवे में 20 जोड़ा तो एक सौ तेरह, एक सौ तेरह ये लिख दिया 113। फिर आपके 17 जोड़ा तो हो जाएंगे 130। इस प्रकार से जो आपने क्या किया, संचय बारंबारता को सबसे पहले क्या किया, इस आवृत्ति से अपने संचय बारंबारता निकाले। इनका योग और इनका योग हमेशा बराबर आएगा, ये आपकी सी एफ हो गई। अब जो आपकी जो सी एफ है, सबसे पहले जो आपकी खंडित श्रेणी है इसमें अपन माध्यिका निकालने का एक सूत्र होता है एन बटा टू, जो पद होगा उसके सामने वाले जो पद मूल्य होगा वो। तो इसमें आपके पास में पद दिया हुआ होता है प्लस वन के सामने कि जो आपका पद दिया हुआ 130, ये आपका 130, 130 में अपन ने एक जोड़ा तो ये हो जाएगा आपका 2। तो इसमें जो मान आएगा उसके सामने वाला जो पद मूल्य होगा वो हमेशा आपकी क्या होगा, इसका उत्तर होगा। तो इसको अपन ने डिवाइड किया एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस बटा दो, तो ये जो मान आ जाएगा एक सौ इकतीस बटा दो, या अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं कि इसका 131 का भाग दो तो आपको सीधा आ जाएगा पैंसठ पॉइंट पाँच। अब ये जो पैंसठ है ये सबसे पहले आपकी संचय बारंबारता में कहाँ सम्मिलित होता है? तो देखो ये छप्पन है, छप्पन के और छियासठ के बीच में पैंसठ आएगा। तो सबसे पहले जो ये मान है छियासठ वाला, इस पद के सामने वाली जो माध्यिका होगी वो आपके माध्यिका होगी। तो छियासठ के सामने जो पद मूल्य दिया हुआ कितना दिया हुआ पैंतीस, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके पैंतीस। कैसे कि आपको प्रश्न दिया हुआ मूल्य और आवृत्ति दी हुई, दो, दो आपको कॉलम दिए होंगे। हमने क्या किया, सबसे पहले खंडित श्रेणी में सीएफ बनाया, और सीएफ किसे कहते हैं, आगे वाली संख्या को काउंट करते रहना। जैसे आठ है पहले लिख दी, फिर आठ और सात को जोड़ा पंद्रह, फिर सात और पंद्रह और नौ को जोड़ा तो हो गए चौबीस, चौबीस और चौदह को जोड़ा, इस प्रकार ने अपने सभी संख्याओं को जोड़ दिया। जोड़ने के बाद में अपन को पता है कि एन बट एन प्लस वन बटा टू होता है आपके माध्यिका निकालने का सूत्र। तो हमने लिख दिया यहाँ टोटल हो गए एन का मान है एक सौ तीस प्लस वन बटा टू, तो ये आ गया आपके पैंसठ पॉइंट पाँच। तो पैंसठ पॉइंट पाँच आवर्ती में, संचय आवर्ती में सबसे पहली बार कौन से पद में शामिल हुआ? तो छप्पन के बाद में छियासठ के बीच में पैंसठ आएगा, तो छियासठ वाली लाइन के सामने जो आवर्ती का मान होता है वही आपकी माध्यिका होती है। ये तो अपन ने ज्ञात किया खंडित श्रेणी में। अब इसी प्रकार अपन क्या करते हैं, अब अपन के पास में अखंडित श्रेणी के भी कुछ आंकड़े दिए हुए होते हैं। जैसे अब अखंडित श्रेणी का सबसे पहला ही मान होता है कि उसमें वर्ग अंतराल दिया होगा, इसको अपन कहते हैं वर्ग अंतर कहते हैं। हमेशा क्या होता है, आपको पहचान करने के लिए यहाँ पे आपको वर्ग अंतर दिया, तो वो श्रेणी कौन सी हो जाएगी, अविच्छिन्न या अखंड अखंडित श्रेणी हो जाएगी। जैसे जीरो से दस, दस से बीस, तीस, चालीस, ये इस प्रकार से पचास तक दिया हुआ है और आवृत्ति दी हुई है। तो सबसे पहले इसी में अपन क्या करते हैं, सी एफ निकालते हैं। तो सी एफ निकालने का सोलह, सोलह और साठ, इसको ऐसे क्या करना, प्लस करना, तो ये हो जाएंगे छिहत्तर। इसमें आपको ये प्लस करना है तो ये हो जाएंगे छः और आठ और सात, ये हो जाएंगे पंद्रह। इसमें और आपको क्या करना है, प्लस करना है, तो ये हो जाएंगे जीरो <clears throat> एक और नौ, ये भी दस, और ये हो जाएंगे आपके दो, एक सौ छप्पन में आपको जोड़ना है चौबीस, तो देखो जीरो एक और यहाँ पे हो जाएंगे आठ, ये हो जाएंगे एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी में आपको बीस जोड़ेंगे तो ये हो जाएंगे दो सौ। तो देखो ये वाला योग और ये वाला योग हमेशा क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो ये इस प्रकार से अपन ने क्या कर दिया, निकाल दिया। अब अपन जैसे बात करेंगे कि यहाँ पे आपको पता है सूत्र मैंने आपको बता दिया था कि एन बटा टू, तो यहाँ पे जो टोटल योग है आपका दो सौ, दो सौ में अपन ने बट्टा भाग दिया तो ये आ जाएंगे आपके सौ। अब जो सौवां पद है, इस सौवें पद से अपन इसकी माध्यिका निकालें तो देखो यहाँ पे छिहत्तर है और यहाँ एक सौ छप्पन है, तो इन एक सौ छप्पन वाली लाइन में आपका सौ आएगा। तो ये वाला जो कॉलम है यहाँ से इस वाले कॉलम से अपन इसमें अपन सूत्र को रखेंगे। वहाँ पे अपन ने छियासठ के सामने वाले को रखा क्योंकि यहाँ पे पैंसठ पॉइंट छः था तो उसके सामने वाला पद मूल्य था। अब यहाँ पे माध्यिका, हाँ यहाँ पे पैंसठ पॉइंट पाँच, लेकिन वो आएगा छियासठ वाले में, तो इसलिए उसको आपको क्या करना है, आगे वाले पद में शामिल करना।
पैंसठ पॉइंट पाँच ही है।
यहाँ पर भी सौ है, लेकिन सौ आएगा कौन से पद में, एक सौ छप्पन वाले पद में आएगा, क्योंकि छिहत्तर तो कम है और एक सौ अस्सी ज़्यादा, तो इस पद में आएगा। अब अपन इस पद से क्या करेंगे, एक सूत्र है आपके पास में माध्यिका को निकालने के लिए। जब अखंडित श्रेणी होती है तो अखंडित श्रेणी में आपको इस प्रकार से एक सूत्र मिलेगा। उस सूत्र में आपको ध्यान क्या रखना है, ये वाले जो होते हैं ये आपकी ये सीमा, इसको अपन एल लिखते हैं, लोअर लिमिट, और यहाँ पे एक आई आएगा। इस सूत्र में आपको मैं लिख के बता देता हूँ, एल बराबर, और आई का मतलब भी यहाँ मैं लिख देता हूँ, यहाँ होता है वर्ग अंतराल, आई का मतलब होता है वर्ग अंतराल, ये वाला। तो आई से वर्ग अंतराल यहाँ पे कितना है, जीरो से दस, दस से बीस, तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। वर्ग अंतराल आपका दिया हुआ दस आ जाएगा। और इसमें आपको एक सूत्र में और एक शब्द दिया मिलेगा, एम हो गए लोअर लिमिट, लोअर लिमिट आपको ये पता हो गई, यहाँ आ जाएगा सी एफ, तो यहाँ आपको मान निकालना है सी एफ, ये होता है आपका छिहत्तर, जो वर्ग दिया होता है उससे एक पहले वाला आपको सी एफ निकालना है, तो ये हो गया आपका मान सी एफ। और इसमें जो आपकी आवृत्ति हो जाएगी, ये आपकी आवृत्ति हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी हो जाएगी आपकी एफ, जिसमें आपको सूत्र में रखना है ये बात। तो ये सारे सूत्र के मान अपने निकाल लिए। लोअर लिमिट हो गई बीस से तीस और फ्रीक्वेंसी हो गई आपकी अस्सी, और सी एफ का मान एक इससे पहले वाली सी एफ आपको लेनी है छिहत्तर, तो ये हो गए आपके छिहत्तर सी एफ। अब अपन जो सूत्र है हमारे पास में, जैसे एक सूत्र दिया हुआ होता है उसको अपन फॉलो करते हैं। यहाँ दिया हुआ है एल प्लस और इंटू में आपको दिया हुआ मिलेगा, यहाँ पे दिया हुआ मिलेगा L minus M minus I I upon और एम माइनस सी, ये वाला सूत्र है। और यहाँ पे आपको लिख देना है लोअर लिमिट कितनी है, यहाँ आपको लिख देना एफ, ये वाला। अब देखो इस सूत्र के सारे मान अपन ने पहले ही निकाल दिए। एल का मान अपन ने निकाल दिया बीस, जैसे यहाँ निकाल दिया बीस, प्लस आई का मान आपको पता है, इंटरनल का मतलब आया अंतर, ये मैंने आपको बता दिया दस। फिर एम, एम जो माध्यिका आई पहले आपकी सौ आई थी, तो यह मैंने सौ ले दिया। सौ के बाद में सी एफ का मान कौन सा आया था, देखो यहाँ पे दिया हुआ है आपको सी, सी का मान इससे जो सबसे आगे वाला, यानी ये इससे एक पहले वाला, सी एफ का मान कौन सा है, ये एक पहले वाला, तो ये एक पहले वाला कौन सा है, छिहत्तर, छिहत्तर। अब पीछे बच गए मेरे पास में एफ, तो एफ का मान फ्रीक्वेंसी, तो मैंने आपको बताया था आवर्ती को ही अपन बारंबारता कोई फ्रीक्वेंसी कहते हैं, तो एफ की जगह आपको क्या रख देना है, यहाँ पे अस्सी रख देना। अब इस सूत्र को अपन सोल्व कर सकते हैं। देखो एल का मान मैंने लोअर लिमिट से ले लिया है आपका बीस, फिर यहाँ लिखा हुआ आई इंटरनल का मतलब होता है अंतराल, तो यहाँ से मैंने पहले आपको बता दिया अंतराल 10। फिर यहाँ फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी मैंने कहा था जो भी वर्ग अंतराल आएगा उसके बीच वाली आवृत्ति को अपन क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी कहते हैं, तो ये आ गया 80। फिर एम, एम आपकी जो अपन ने माध्यिका निकाला था डायरेक्ट सूत्र से एन बटा टू से, तो यह 100, तो यहाँ मैंने लिख दिया 100 माइनस जो सी एफ है जो यह आपके आ गए छिहत्तर, यानी एक पहले वाले संचय आवृत्ति यहाँ पे अपन ने लिख दी। अब इस सूत्र को अपन सोल्व करते हैं तो देखो ये हो गया 20 प्लस, इसको अपन सीधा सीधा सोल्व करते हैं तो इसको एक बटा आठ लिख सकते हो, और यहाँ हो जाएगा आपका 100 में से छिहत्तर गए 24, तो 8 से 24 ये 3 बार, तो ये हो जाएंगे 20 प्लस 3 बराबर 23, तो ये आपका जो उत्तर आ जाएगा, ये आपका उत्तर आ जाएगा 23। तो इस प्रकार से अपन ने आज ज्ञात किया एक तो खंडित श्रेणी में माध्यिका और दूसरा अपन ने ज्ञात किया अखंडित श्रेणी में। खंडित श्रेणी और अखंडित श्रेणी पहचानने का मतलब है कि जहां पे आपको वर्ग अंतराल दिया हुआ मिलेगा वो आपकी अखंडित श्रेणी है। दोनों में सूत्र अलग है। खंडित श्रेणी में तो वही सूत्र है जो आपने व्यक्तिगत श्रेणी में एन प्लस वन बटा टू वाला लिया था, और जो उसके सामने है संचयी बारंबारता के सामने वो वाला आपको ध्यान रखना है, वो मूल्य होगा। दोनों में विशेषता समानता यह है, यहाँ पर भी अपन सी एफ निकालते हैं और यहाँ पर भी अपन संचय आवृत्ति निकालते हैं, केवल अंतर यहाँ वर्ग अंतराल है। इस प्रकार से आज अपने सीखा कि माध्यिका में खंडित श्रेणी और अखंडित श्रेणी और इनको अपन किस प्रकार से निकालते हैं, और सबसे जो मैंने आसान तरीका सरल तरीके से आपको समझा दिया। अगर आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को पॉज करके आप इसको देख सकते हो, देख से दोबारा देख सकते हो। इस प्रकार आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।